Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको designerkurti की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने ढाई मीटर ये कॉटन का कपड़ा लिया है और इसकी विड्थ है 44 इंचेस। तो यहाँ पर मैंने कपड़े को पहले फैला के रख लिया है और ये कपड़े की लंबाई है ढाई मीटर और ये कपड़े का अर्ज है, यानी कि कपड़े की विड्थ है 44 इंच की। और यहाँ से देखिए ओपन वाली साइड है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है। मैंने पहले लेंथ वाइज कपड़े को फोल्ड किया, फिर थोड़ा सा हमें अर्ज में भी फोल्ड कर देना है अपने फिटिंग के अकॉर्डिंग, मेजरमेंट के अकॉर्डिंग। तो अब मैं यहाँ पर इसकी लेंथ के लिए निशान लगाती हूँ। तो ऊपर से हमें ये कुर्ती की लेंथ लेनी है। जितनी भी रेडी नाप आपको चाहिए उससे दो इंच बढ़ा के लीजिए। मुझे 43 इंच की रेडी नाप चाहिए तो दो इंच बढ़ा के यानी कि 45 इंच पे मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। अब इसको सीधी लाइन से हमें ज्वाइन कर देना है। तो ये हमारी लेंथ के लिए हो गया। यहाँ नज़दीक से मैं दिखा देती हूँ जहाँ तक मैंने कपड़ा फोल्ड किया है। अब देखिए ऊपर की तरफ से हमें पहले आधा इंच पे सिलाई मार्जिन के लिए निशान लगा लेना है और इसको भी सीधा कर देना है। अब ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से अंदर की तरफ को हमें शोल्डर्स के लिए निशान लगाना है, यानी कि तीरा के लिए। तो मेरे मेजरमेंट में शोल्डर है 6.75 इंच का, तो 6.75 इंच पे निशान लगाया। अब यहाँ से नीचे की तरफ को आर्म होल के लिए निशान लगाना है। तो आर्म होल्स भी मेरे मेजरमेंट में 6.75 इंच के हैं, तो उतने पे निशान लगा के ऊपर स्ट्रेट लाइन से इसको ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर हमें बस्ट के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी आपका बस्ट साइज़ है आप उसको चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। जैसे मेरे मेजरमेंट में बस्ट है 34 इंच का, तो उसको चार से डिवाइड किया और आधा इंच की लूजिंग ऐड करी तो आया नौ इंच, इसलिए मैंने यहाँ पे नौ इंच पे निशान लगाया। अब इसको आर्म होल वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है हमने। तो ये मैंने ज्वाइन कर दिया। अब कमर के लिए निशान लगाएंगे तो कमर का निशान हम ऊपर शोल्डर से 14 से 15 इंच नीचे पे लगाते हैं। तो मैं 14.5 इंच पे यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। अब यहाँ पर हमें कमर के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपकी कमर है आप उसको चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। मेरी कमर 30 इंच की है तो इसलिए मैंने यहाँ पे 8 इंच पे निशान लगाया। अब इसके बाद हमें हिप राउंड के लिए निशान लगाना है। तो यहाँ कमर से लगभग छः से सात इंच नीचे पे हम हिप के लिए निशान लगाएंगे। तो मुझे Chaak थोड़ी लंबी चाहिए तो इसलिए मैं यहाँ पे छः इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब यहीं पे हम हिप राउंड के लिए निशान ले लेंगे। तो जितना भी आपका हिप राउंड है उसको चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड है थर्टी सिक्स इंच का, इसलिए मैं यहाँ पर नौ इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब इन तीनों पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेना है। अब जितना हमने यहाँ हिप राउंड के लिए निशान लगाया है सेम उतना ही हम यहाँ बॉटम में भी लगाएंगे। तो साढ़े नौ इंच पे मैं यहाँ नीचे बॉटम पे भी निशान लगा रही हूँ। अब इसको हमें यहाँ ऊपर हिप वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। इसके बाद यहाँ साइड में एक से डेढ़ इंच या जितना भी आपको मार्जिन एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए उतने पे आप निशान लगाइए। मैं यहाँ पे डेढ़ इंच पे निशान लगा रही हूँ नीचे बॉटम तक। अब इन सभी पॉइंट्स को हमें ज्वाइन कर लेना है।
अब यहाँ पर हमें बैक का आर्म होल कर्व बना लेना है और आधा इंच का डीप करते हुए फ्रंट का आर्म होल कर्व बना लेना है। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से अंदर को तीन इंच पे नेक विड्थ के लिए निशान लगाना है और आधा इंच का हमें यहाँ पे शोल्डर को डाउन कर लेना है और आधा इंच का इसमें मार्जिन भी ले लेना है सिलाई के लिए। तो ये मार्किंग हमारी हो चुकी है। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पे देखिए कटिंग इसकी पूरी हो चुकी है। अब इसके जो अंदर वाला पार्ट है इसको हमें एक पार्ट को अलग हटा लेना है और दूसरे को इसी तरह से फोल्ड करते हुए रख देंगे। अब इसके बाद हम इसके फ्रंट आर्म होल कर्व की कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग हो गई है। इसकी नेकलाइन की कटिंग मैं डायरेक्ट बुकरम में करूँगी। अब स्लीव्स की कटिंग कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने साइड से बचा हुआ कपड़ा लिया हुआ है और देखिए दो पार्ट्स में रखा हुआ है कपड़ा। अब ये कपड़े की लंबाई है और ये कपड़े का अर्ज है, तो हमें इसको अर्ज में यानी कि विड्थ वाइज इस तरह से फोल्ड कर देना है। तो मैंने इसको फोल्ड कर दिया। अब यहाँ ऊपर की तरफ पे नज़दीक से दिखा देती हूँ मैं आपको। तो देख सकते हैं कपड़ा चार पार्ट में रखा हुआ है। अब स्लीव की लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपको रेडी लेंथ चाहिए उससे दो इंच बढ़ा के हमें लेना है। तो मेरे को 18 इंच की लेंथ चाहिए तो मैं यहाँ पे दो इंच बढ़ा के यानी कि 20 इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब इसको मैं सीधा कर देती हूँ। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से हमें स्लीव की विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो जितना आपने कुर्ती में आर्म होल लिया था ना उससे एक इंच बढ़ा के लेना है। मैंने 6.75 इंच का आर्म होल लिया था तो एक इंच बढ़ा के यानी कि 7.75 इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ। अब यहाँ से नीचे को हमें तीन इंच पे निशान लगाना है और इस पॉइंट को हमें यहाँ ऊपर फोल्डेड वाली साइड में हल्का सा घुमाव देते हुए ज्वाइन कर देना है। तो ये बैक का आर्म होल कर्व बना है। अब आधा इंच का नीचे को डीप करते हुए हमें फ्रंट का आर्म होल कर्व भी बना लेना है। अब यहाँ नीचे पे हमें स्लीव की मोहरी के लिए निशान लगाना है तो पाँच इंच पे मैं इसके लिए निशान लगा रही हूँ और इस पॉइंट को अब हमें यहाँ ऊपर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। इसके बाद यहाँ साइड में एक से डेढ़ इंच का मार्जिन, जितना भी आपने कुर्ती में लिया था उतना ही हमें सिलाई मार्जिन इसमें भी लेना है। अब सेम मार्किंग के ऊपर इसकी कटिंग कर लेनी है। इस स्लीव को मैं ओपन करके रख रही हूँ और ओपन करने के बाद इसका जो फ्रंट आर्म होल कर्व है अब हमें इसकी कटिंग करनी है। तो यहाँ पे स्लीव की कटिंग हो चुकी है। अब हमें इसकी नेकलाइन बनानी है कुर्ती की। तो नेकलाइन बनाने के लिए मैंने एक बुकरम का पीस लिया हुआ है और इसकी जो विड्थ है चौड़ाई 12 इंच की है और लंबाई साढ़े आठ इंच की है। अब इसको हमें बिल्कुल सेंटर से विड्थ वाइज फोल्ड कर देना है। अब यहाँ ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से अंदर की तरफ को तीन इंच पे नेक विड्थ के लिए निशान लगा लेना है और फ्रंट नेक की डीपनेस जो है वो मैं यहाँ पर अभी साढ़े छः इंच की रख रही हूँ, तो साढ़े छः इंच पे निशान लगाया। अब यहाँ से अंदर की तरफ को हमें चार इंच पे एक निशान लगाना है और इन तीनों पॉइंट्स को हमें इस तरह से मिलाते हुए इसको ज्वाइन कर लेना है।
अब ये जो साइड वाली लाइन है इसको आप मेजर करिए और इसको इंच टेप को बिल्कुल सेंटर से फोल्ड कर दीजिए और इसके बीच पे निशान लगा लेना है। अब यहाँ इस पॉइंट से अंदर की तरफ को हमें आधा इंच पे एक निशान लगाना है और इस तरह से यहाँ पर हल्का सा राउंड शेप दे देना है। और यहाँ नीचे की तरफ को फोल्डेड वाली साइड पे आधा इंच पे नीचे पे भी निशान लगाएंगे और इसको यहाँ साइड वाले को इस तरह से ज्वाइन कर देंगे घुमाव देते हुए। अब साइड में एक इंच का मैं यहाँ पर इसकी चौड़ाई ले रही हूँ बुकरम की, तो हर एक इंच पे निशान लगाया और इसको भी ज्वाइन कर दिया। तो यहाँ पे मार्किंग हो चुकी है। अब सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए नेकलाइन की यहाँ पे कटिंग पूरी हो चुकी है। अब हमें इसको एक कपड़े में चिपकाना है। तो मैंने यहाँ पर एक कपड़े का पीस लिया हुआ है, इसके ऊपर हम बुकरम की नेकलाइन को रखेंगे और प्रेस करके चिपका लेंगे। तो देखिए मैंने इसको चिपका लिया है। अब साइड से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पे छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे और कट लगाने के बाद आधे इंच के कपड़े को अंदर को फोल्ड करते हुए इसमें भी हम सिलाई लगा लेंगे पूरे में। देखिए इसमें मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और ये नेकलाइन का मैंने सेंटर भी मार्क कर लिया इसको सेंटर से फोल्ड करते हुए। अब मैंने यहाँ पर एक कपड़े का टुकड़ा लिया है और इसके पीछे वाली तरफ पे मैंने पेपर पेस्टिंग चिपका लिया है। अब देखिए इसकी जो लंबाई है वो मैंने यहाँ पर 11 इंच की ली है और इसकी चौड़ाई यानी कि विड्थ मैंने 3 इंच की ली है। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ पे सबसे पहले हमें आधा इंच पे एक निशान लगाना है, उसके बाद डेढ़ डेढ़ इंच पे यानी कि 1.5 इंच पे, हर 1.5 इंच पे हम इस तरह से पूरे में निशान लगा लेंगे और सेम इसी तरह से दूसरी साइड पे भी निशान लगा लेना है। तो देखिए दोनों साइड पे मैंने निशान लगा लिए हैं डेढ़ इंच पे। अब हमें पतली डोरी लेनी है और डोरी बनाने की अगर आपको वीडियो देखनी है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब इस डोरी को हमें यहाँ पर इस तरह से क्रॉस करते हुए दोनों पॉइंट्स पे इस तरह से रखना है और जितनी डोरी आएगी उतने पे हमें कट कर लेना है। तो इस तरह से छोटे छोटे पीसेस मैं इसके कट कर लूँगी सभी। तो देखिए मैंने सभी कट कर लिए हैं। अब हमें यहाँ पे आधे इंच वाले पॉइंट पे पहले रखना है और इस तरह से क्रॉस करते हुए हमें यहाँ पर इन डोरियों को रख देना है और सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए मैंने इसमें यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे मैं एक लेस ले रही हूँ, समोसा लेस है, और इसको हमें यहाँ पर इसके कोने में इस तरह से अंदर की तरफ को करते हुए इसमें पूरे में सिलाई लगा के इसको ज्वाइन कर लेना है।
तो यहाँ पर इसमें मैंने सिलाई लगा ली है। अब साइड से जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो मैं थोड़ा थोड़ा सा इसको कट कर ले रही हूँ। और अब कट करने के बाद ये देखिए इसकी जो लेस है इसको हमें इस तरह से बाहर की तरफ को पलट देना है और कुर्ती में रखते हुए हमें इसमें पूरे में सिलाई लगा लेनी है। अब इसको कुर्ती में कैसे ज्वाइन करना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए मैंने कुर्ती का फ्रंट वाला पार्ट लिया है और ये सीधी तरफ है ऊपर को और पीछे को उल्टी तरफ है कपड़े की। और यहाँ पे देखिए कुर्ती का मैंने यहाँ पे सेंटर भी मार्क कर लिया है। तो कुर्ती के बिल्कुल सेंटर पे आप निशान लगा लीजिए यहाँ पे। और उसके बाद अब हमें ये दोनों पीसेस को इसमें यहाँ पे ज्वाइन करना है। तो उसके लिए पहले ये नेकलाइन का जो सेंटर है उसको हमें कुर्ती के बिल्कुल सेंटर पे मिलाते हुए रखना है। और इस पीस को यहाँ पर से ये देखिए जहाँ पे बुकरम ख़त्म हो रहा है ना, यहाँ पर इस तरह से आधा इंच का ऊपर को करते हुए हम इस तरह से रखेंगे नेक पीस को। और इसमें अब हमें इसमें यहाँ पे चारों तरफ पे इसके सिलाई लगा लेनी है। और इसको सिलने के बाद हम यहाँ पे नेकलाइन को रखेंगे और इसको भी सिलाई लगा के ज्वाइन कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने पहले इसको पिन से अटैच कर लिया है। उसके बाद लेस को बाहर की तरफ को करते हुए हमें यहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी दूरी पे इसमें सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको सिलाई लगा के ज्वाइन कर लिया है। अब ये नेक पीस मैं ले रही हूँ नेकलाइन वाला, और सेंटर से बिल्कुल सेंटर मिलाते हुए हमें रखना है और बुकरम से टच करते हुए हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो वो सिलाई लगाने से पहले आप इसको एक बार पिन से अटैच कर लीजिएगा। तो सिलाई लगाने के बाद हमें आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इसकी कटिंग कर लेनी है। और कट करने के बाद इसके साइड में छोटे छोटे से कट्स लगा देने हैं जहाँ पर राउंड वाली साइड है वहाँ पर, और कॉर्नर में भी एक बड़ा सा कट लगा लीजिए। बस ध्यान रहे सिलाई ना कटे। अब हमें बुकरम को पीछे की तरफ को पलट देना है और पलटने के बाद आप इसमें प्रेस कर लीजिए जिसमें इसमें अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। तो मैं इसमें प्रेस कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने इसमें प्रेस करके नेकलाइन बना ली है। अब मैं यहाँ पे Dori piping ले रही हूँ और Dori piping की भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपको देखनी है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब यहाँ पे इसके कॉर्नर पे हमें पूरे में इसमें पाइपिंग लगा लेनी है।
तो यहाँ पे देखिए इसकी नेक लाइन यहाँ पे बन के तैयार हो गई है। अब हमें बैक वाले पार्ट की नेक लाइन बनानी है। तो मैंने बैक वाला पार्ट लिया है और तीन इंच पे पहले हम नेक विड्थ के लिए एक बार निशान लगाएंगे और बैक नेक की जो डीपनेस है वो मैं यहाँ पर चार साढ़े चार इंच की ले रही हूँ। तो चार इंच पे निशान लगाया। अब इसको हमें हल्का सा यहाँ पे घुमाव देते हुए इसकी नेक लाइन बना लेनी है। तो मैंने यू शेप की नेक लाइन बनाई है। अब इसमें हमें आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इसको कट करना है। ध्यान रहे आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कट करें। अब इसको ओपन करके रखना है और इसके बाद यहाँ पर मैं उरेब पट्टी ले रही हूँ और उरेब पट्टी से हमें इसकी नेकलाइन में डबल फोल्ड करते हुए फिनिशिंग दे देनी है। तो मैंने इसकी नेकलाइन बना ली है देखिए। अब हमें फ्रंट और बैक पार्ट को ज्वाइन करना है। तो ये देखिए ये फ्रंट पार्ट लिया है, इसके ऊपर हमें बैक वाले पार्ट को इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पे रखना है और मिला के रखने के बाद इसके जो शोल्डर्स हैं उसमें यहाँ पर आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए इसके शोल्डर्स भी मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर लिए हैं। अब इसके बाद हमें इसकी स्लीव्स बनानी है। तो ये मैं यहाँ पे एक साइड की स्लीव ले रही हूँ और इसका जो बॉटम पार्ट है उसमें हमें इस तरह से यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़े को डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है और अब इसको मैं कुर्ती में अटैच करूँगी। तो यहाँ पर ये मैंने कुर्ती ली है और इसके आर्म होल वाले हिस्से को हमें इस तरह से ओपन करते हुए पहले यहाँ पे रख लेना है और इसके बाद यहाँ पर ये जो हमने अभी स्लीव बनाई इसको मैं ले रही हूँ और स्लीव का जो बॉटम वाला पार्ट है वो अंदर की तरफ को हमें करते हुए इस तरह से रखना है और ध्यान रहे फ्रंट आर्म होल कुर्ती के फ्रंट आर्म होल के साथ ज्वाइन होना चाहिए और स्लीव का back arm hole back arm hole के साथ। अब हमें यहाँ पर इसको कोने से इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पे रखना है और इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे स्लीव को ज्वाइन कर लिया है। सीधी तरफ से कुछ इस तरह से दिखेगा। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ की स्लीव भी हम ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों साइड की स्लीव मैंने ज्वाइन कर ली है। अब यहाँ पर स्लीव से हम यहाँ पर से सिलना स्टार्ट करेंगे और जितना हमने मार्जिन लिया था अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ जो हिप मेजरमेंट है यहाँ तक हम सिलाई लगा के इसको रोक देंगे और दूसरी तरफ भी मैं सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए इसकी साइड भी मैंने यहाँ पर सिल ली है और अब यहाँ पर से नीचे की तरफ जो Chaak वाला हिस्सा है यहाँ पर हमें कपड़े जितना एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको डबल फोल्ड करना है और यहाँ पे इसकी Chaak बना लेनी है। अगर आपको Chaak बनाने की प्रॉपर पूरी वीडियो देखनी है तो मैं फुल डिटेल में ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इस तरह से हमें दोनों Chaak बना लेनी है और इसका जो बॉटम वाला पार्ट है इसको भी डबल फोल्ड कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसके Chaak बना ली है और इसका जो बॉटम वाला हिस्सा है इसको भी मैंने डबल फोल्ड कर दिया है। और अब डिज़ाइन के लिए यहाँ पर मैं इस तरह से मोती लगा दे रही हूँ और ये कुर्ती बन के हमारी तैयार हो गई है।